दोस्तों, पूरा दुनिया को पता है कि Ukraine और रशिया के लड़ाई में Pakistan के द्वारा Ukraine को लगातार हथियारों का सप्लाई किया जा रहा है और इस कारण रशिया थोड़ा नाराज़ भी है और रशिया के तरफ़ से Pakistan को सबक सिखाने के लिए इंतज़ाम भी किया जा रहा है। पर क्या आप लोगों को पता है कि Ukraine की तरफ़ से Pakistan से हथियार हासिल करने के बाद Ukraine खुद भी पछता रहा है? क्योंकि दोस्तों, ना ये हथियार उस क्वालिटी का है जिस क्वालिटी का Ukraine को आवश्यक है और ना ही ये हथियार रिलायबल है जिसके ऊपर Ukraine भरोसा कर सके। जबकि दोस्तों, अब तो खबर ये आ रहा है कि Pakistan के द्वारा सप्लाई किया हुआ एमुनिशन के कारण Ukraine के खुद के हथियार ही नष्ट हो रहा है और हाल ही में ऐसा ही एक घटना तब हुआ जब Pakistan के तरफ़ से सप्लाई किया हुआ 122 मिलीमीटर के एमुनेशन आर्टिलरी के अंदर ही फट गया, जिसके कारण बताया जा रहा है कि जो आर्टिलरी है इसके मजल भी खराब हो गया। मतलब दोस्तों, ऑलरेडी Ukraine रशिया के साथ लड़ाई करके हथियारों के तंगी से गुजर रहा है और ऊपर से Pakistan के द्वारा सप्लाई किया हुआ हथियार के कारण Ukraine अपना ही हथियार एक के बाद एक खो रहा है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि असल में Pakistan के तरफ़ से ये जो हथियार है, इसे कुछ यूरोप के देश और उनके कॉन्ट्रैक्टरों के द्वारा खरीदा गया है। और जब से Ukraine और रशिया का लड़ाई शुरू हुआ है, तब से Pakistan को फिर से पैसा कमाने का एक ज़रिया मिल गया। और दोस्तों, इस ज़रिया का इस्तेमाल करते हुए Pakistan के द्वारा घटिया दर्जे के चाइनीज़ या फिर कहे तो चाइनीज़ लाइसेंस प्रोड्यूस इक्विपमेंट को यूरोप के देश, खास करके जर्मनी, पोलैंड जैसे देशों के कंपनियों को हथियार या फिर कहे तो एमुनेशन का सप्लाई किया जा रहा है और उसके बाद इन कंपनियों के द्वारा Ukraine तक ये हथियार पहुँचाया जा रहा है। दोस्तों, हाल ही के जो घटना घटा है वो बेसिकली ऐसा ही एक घटिया दर्जे के 122 मिलीमीटर के प्रोजेक्टाइल के कारण है और दोस्तों, इससे अब Ukraine के और एक हथियार नष्ट हो चुका है और बताया जा रहा है कि ये Ukraine के 2S1 गवाजडिका नामक 122 मिलीमीटर के सेल्फ प्रोपेल हाउटजर था। और दोस्तों, इस बात का जानकारी असल में एक ऐसे ट्विटर अकाउंट के तरफ़ से दिया गया है जो बेसिकली रशिया और Ukraine के इस लड़ाई को ट्रैक कर रहा है और हथियारों के नुकसान का जानकारी दे रहा है। दोस्तों, इस ट्विटर अकाउंट के मुताबिक कुछ ही दिनों के अंदर दो से अधिक ऐसे इंसिडेंट घट चुका है जिनमें ये 122 मिलीमीटर के सेल्फ प्रोपेल हाउटजर के नष्ट होने के अलावा बताया जा रहा है कि 120 मिलीमीटर के हाई एक्सप्लोजिव मोटर बॉम्ब और 155 मिलीमीटर के प्रोजेक्टाइल के कारण भी Ukraine अपने कुछ हथियारों को खो चुका है। अब दोस्तों, Ukraine इस लड़ाई के दरमियान यूरोप के देशों से लगातार फ्री के हथियार हासिल कर रहा है और Pakistan इन हथियारों को यूरोप के देशों को पैसे लेके ही प्रोवाइड कर रहा है। और फ्री के हथियार होने के कारण Ukraine की तरफ़ से फ़िलहाल इसे जांचा नहीं जा रहा है कि यह हथियार फॉल्टी है या फिर हथियारों में कुछ ऐसा खराबी है जिसके कारण इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और शायद इन्हीं कारणों की वजह से Ukraine को अपने खुद के हथियारों का भी नुकसान झेलना पड़ रहा है। पर दोस्तों, फ्री के हथियार तो Ukraine को कई सारे देशों से जुगाड़ करके भेजा जा रहा है, जिनमें यूरोप के देशों के हथियार भी शामिल है, लेकिन लगातार Pakistan के ही एमुनेशन के कारण Ukraine के नुकसान क्यों हो रहा है? इससे एक तरीके से दोस्तों साबित हो जाता है कि Pakistan जिन हथियारों को निर्माण करता है या चाइना से खरीदता है, उसमें उस तरीके का दम है ही नहीं कि वो लड़ाई में इस्तेमाल हो सके। और दोस्तों, Pakistan के अंदर जिस तरीके से मीडिया को कंट्रोल किया जाता है, इससे तो यही अंदाज़ा लग रहा है कि Pakistan के अंदर भी ऐसे लगातार घटना घटता है, जिसे पाकिस्तानी मीडिया छुपा देता है और पब्लिक को इसके बारे में कुछ जानकारी पता ही नहीं लगता। और ऊपर से पब्लिक को ये चूरन चटाया जाता है कि Pakistan state of the art हथियार बनाता है। एग्ज़ाम्पल के रूप में दोस्तों, हाल ही में ही Pakistan के लोगों को पता चला कि जो चाइनीज़ जे एफ़ सेवेंटीन एयरक्राफ्टों को लेकर Pakistan के मीडिया और Pakistan के कुछ तथाकथित डिफेंस एक्सपर्ट की तरफ़ से ये हंगामा मचाया जाता है कि ये फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट से भी बेहतर है, वो एयरक्राफ्ट तो ग्राउंडेड पड़ा हुआ है। और म्यांमार की तरफ़ से भी इसे खरीद के एक तरीके से पछताया जा रहा है क्योंकि म्यांमार के बेड़े के ज़्यादातर जे एफ़ सेवेंटीन एयरक्राफ्ट महीनों से ग्राउंडेड है और लगातार प्रयास के बावजूद भी इसे रिपेयर नहीं किया जा पा रहा है। हालाँकि दोस्तों, मुझे तो ये लगता है कि पाकिस्तानी आर्मी को जब मौका मिला पैसा कमाने का तो पाकिस्तानी आर्मी की तरफ़ से असल में यूरोप के देशों को चूना लगाते हुए अपने स्टोर से पुराने एमुनेशन को ही निकाल के दे दिया गया होगा। और दोस्तों, यूरोप के देशों की तरफ़ से भी इस इमरजेंसी सिचुएशन को देखते हुए उन हथियारों को जांचा नहीं गया और डायरेक्टली Pakistan से हासिल करके तुरंत ही इसे Ukraine भेज दिया गया होगा। मतलब दोस्तों, यहाँ से भी पाकिस्तानी आर्मी के द्वारा केवल मात्र पैसा कमाया गया और यूरोप के देश एक तरीके से बेवकूफ़ बना। दोस्तों, ये कोई पहला घटना नहीं जहाँ पे पाकिस्तानी आर्मी के द्वारा वेस्टर्न देशों को चुना लगाया गया हो। आप सब लोगों को पता ही होगा कि किस तरीके से लगभग 20 साल तक अफ़गानिस्तान के लड़ाई को लेकर Pakistan, अमेरिका और नेटो के देशों को चुना लगाया और लगातार उन देशों से एड हासिल किया और उस एड का इस्तेमाल उन देशों के आर्मी को ही नुकसान पहुँचाने के लिए किया। जबकि दूसरी तरफ़ देखा जाए तो अस्सी के दशक में भी जब कोल्ड वॉर के दरमियान सोवियत यूनियन के खिलाफ फ्रंट चाहिए था, तब भी Pakistan के तरफ़ से आगे बढ़ के इन देशों को मदद करने का बात उठाया गया और Pakistan लगातार इन देशों को लूटता रहा। पर दोस्तों, हाल फ़िलहाल में जब अमेरिका अफ़गानिस्तान से निकल गया और Pakistan को एड देने से मना कर दिया गया, उसके बाद ही Pakistan के इकोनॉमी संपूर्ण रूप से ठप हो गया, जिससे कि एक बात साफ़ हो जाता है कि Pakistan बीते सत्तर साल में इसीलिए टिका हुआ था क्योंकि Pakistan लगातार इन देशों को चुना लगा के यहाँ से पैसा लूट रहा था। और Ukraine और रशिया का लड़ाई Pakistan के लिए ऐसा ही एक बेहतरीन ऑप्शन लगा जिसका इस्तेमाल Pakistan किया और घटिया दर्जे के हथियारों का सप्लाई किया।